हेलो एवरीवन, लास्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस कर रहे थे biotechnology के बारे में। biotechnology में हमने देखा था कि how many type of biotechnology, there are two type of biotechnology, old biotechnology and new biotechnology. फिर हमने देखा था कि अगर हमें biotechnology को परफॉर्म करना है तो हमें कौन कौन से टूल की जरूरत होगी। तो सबसे पहला टूल हमारा था एंजाइम, सेकंड टूल था वेक्टर, थर्ड टूल था हमारा डिजायर जीन और फोर्थ टूल था हमारा होस्ट सेल, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, अपने डिजायर जीन को ट्रांसफर करेंगे। हमने एंजाइम के बारे में डिस्कस किया था, एंजाइम में कौन कौन से एंजाइम, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, फिर हमने लाइटिक एंजाइम के बारे में देखा था, हमने लाइगेज एंजाइम के बारे में, ज्वाइनिंग एंजाइम के बारे में देखा था, सिंथेसिस एंजाइम के बारे में देखा था। अब हमारा नेक्स्ट जो टूल है वो है वेक्टर। वेक्टर की बात करें, वेक्टर क्या काम करता है, वेक्टर की मदद से ही हम अपने डिजायर जीन को जोड़ के होस्ट सेल में ट्रांसफर करते हैं। Vector are the carrier or vehicle of vehicle of transfer desire gene into the host cell. Vector क्या काम करता है, वेक्टर ठीक उसी तरीके से काम करता है एक टैक्सी की तरह। जैसे अगर हमें एक स्थान से दूसरे स्थान पे जाना है तो हम टैक्सी पकड़ के जाते हैं, तो वेक्टर ठीक उसी तरीके से अगर डिजायर जीन को एक सेल से दूसरे सेल में ले जाना है तो उसके लिए क्या काम करता है, वेक्टर आता है। वेक्टर कैसे काम करता है उसको समझे। हमने एक वेक्टर लिया, वेक्टर भी एक तरीके का डीएनए ही होता है, वेक्टर एक डीएनए ही होता है। हमारा डिजायर भी जीन भी क्या होता है, डीएनए होता है। डिजायर जीन भी क्या होता है, डीएनए होता है। इस डीएनए को इस डीएनए को इसमें जोड़ने जोड़ने का काम करते हैं। कैसे जोड़ेंगे, हमने लास्ट लेक्चर में बात किया था कि पहले रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज की मदद से कट लगाएंगे, इसके अंदर कट किए, उसके बाद हम इस डिजायर जीन को इसके अंदर जोड़ेंगे। किसकी मदद से जोड़ेंगे, लाइगेज एंजाइम की मदद से जोड़ेंगे। अब इसे जो हमारा रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना है इसको किस में ट्रांसफर करेंगे, होस्ट सेल या फिर बैक्टीरियल सेल के अंदर ट्रांसफर करेंगे। तो वेक्टर का काम क्या होता है कि हमारे डिजायर जीन को जोड़ के किसमें ट्रांसफर करना, होस्ट सेल के अंदर ट्रांसफर करना। किसका काम होता है, वेक्टर का काम होता है। नेक्स्ट आता है feature require feature require into a cloning vector. कौन कौन से फीचर ऐसे हैं जो कि एक वेक्टर के अंदर होने चाहिए। तो एक वेक्टर के अंदर तीन फीचर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। कौन कौन से, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन, या फिर इसी को शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं O R I, O R I site. Second जो फीचर होना चाहिए सेलेक्टेबल मार्कर। सेलेक्टेबल मार्कर क्या काम करता है कि हमारा ट्रांसफार्मेंट और नॉन ट्रांसफार्मेंट में डिफरेंस बताने का काम करता है। ट्रांसफार्मेंट को नॉन ट्रांसफार्मेंट से अलग करने का काम करता है। कैसे करता है आगे देखेंगे। तो कौन कौन से feature, first feature origin of replication होना चाहिए, थर्ड सेकंड होना चाहिए सेलेक्टेबल मार्कर होना चाहिए, थर्ड होना चाहिए क्लोनिंग या फिर रिस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए। एक वेक्टर है, वेक्टर के अंदर सबसे पहला फीचर क्या, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। ये ओ आर आई साइट क्या काम करता है, जब हम इस डिजायर जीन को किसी होस्ट में ट्रांसफर करेंगे, इस प्लाज्मिड को होस्ट में ट्रांसफर करेंगे, तो इसकी कितनी नंबर ऑफ कॉपी बनवानी है, उसको बनवाने का काम कौन करता है? ओ आर आई साइट करता है। उसके अंदर कौन सा होना चाहिए? क्लोनिंग या फिर रिस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए। अगर रिस्ट्रिक्शन साइट नहीं होगा, ये क्या है बाम एच वन, ये क्या है एक तरीके का रिस्ट्रिक्शन साइट है। अगर रिस्ट्रिक्शन साइट नहीं होगा यहीं पे तो हम कट नहीं लगा पाएंगे, क्योंकि जो आरी कट करता है, आरी कट करता है इसी रिस्ट्रिक्शन साइट पे कट करता है। और क्या होना चाहिए? Selectable marker, a tetracycline resistance gene. Selectable marker क्या काम करता है? ट्रांसफार्मेंट और नॉन ट्रांसफार्मेंट को अलग करने का काम करता है। इसको कैसे करता है आगे डिटेल में देखेंगे। तो फीचर की बात करें, ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि एक वेक्टर के अंदर कौन-कौन से फीचर होने चाहिए, तो तीन फीचर मेन है। कौन-कौन से? ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन होना चाहिए, सेलेक्टेबल मार्कर होना चाहिए और क्लोनिंग या फिर रिस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट आता हमारा O R I. O R I क्या होता है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन क्या होता है? This site increase the number of desired gene into the host cell. ये क्या काम करता है? हमने क्या लिया, एक वेक्टर लिया, वेक्टर के अंदर ओ आर आई साइट जो होता है इसके अंदर हमने क्या किया, डिजायर जीन को ट्रांसफर किया, आर डीएनए बन गया, आर डीएनए बना, रिकॉम्बिनेंट डीएनए बना। अब ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए को हम किस में ट्रांसफर करेंगे? होस्ट सेल में ट्रांसफर करेंगे, होस्ट सेल के अंदर ट्रांसफर कर दिए। अब होस्ट सेल के अंदर ये हमारा प्लाज्मिड, ये हमारा वेक्टर ट्रांसफर हो गया। अब इसका क्या करना है, हमें मल्टीपल कॉपी बनवानी है। तो इसको मल्टीपल कॉपी बनवाने के लिए क्या करेगा, origin of replication O R I site जो है, ओ आर आई साइट ही इसकी मल्टीपल कॉपी बनवाएगा, एक से दो, दो से चार। तो नंबर ऑफ कॉपी कौन बनवाता है? ओ आर आई साइट ही बनवाता है। This site increase the number of desired gene in the host cell. क्या कर रहा है, हमारे डिजायर्ड जीन को होस्ट सेल में बढ़ा रहा है। पहले एक था, एक से दो हुआ, दो से चार हुआ। Any piece of DNA when linked to the sequence of ORI can be made to replicate within the host cell. क्या काम कर, कर रहा है कि अगर हम कोई किसी भी जीन को, किसी भी डीएनए को ORI साइट से जोड़ दें तो क्या करेगा, ORI साइट खुद रेप्लिकेट करेगा, अपने रेप्लिकेट होने के साथ ही हमारे डिजायर्ड जीन को भी रेप्लिकेट करवा देगा। एक से दो, दो से चार, तो नंबर ऑफ कॉपी ये बढ़ा देगा। नेक्स्ट पॉइंट आता है अगर ORI site की बात करें, ORI site is also responsible for increase and controlling the copy number of plasmid within the cell. ये क्या काम करता है कि हम एक प्लाज्मिड एक सेल में कितने नंबर ऑफ प्लाज्मिड होने चाहिए, एक होने चाहिए, दो होने चाहिए, दस होने चाहिए, सौ होने चाहिए, कितने नंबर ऑफ प्लाज्मिड होंगे, ये किस कौन कंट्रोल करने का काम करता है, ORI site control करने का काम करता है। और नंबर बढ़ाने का भी काम कौन करता है, ORI site करता है। Some plasmid may have one or two copy per cell. कुछ ऐसे प्लाज्मिड होते हैं जो केवल एक सेल में एक से दो कॉपी बनवाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी प्लाज्मिड होते हैं जिसके अंदर क्या होता है, 15 to 100 copy per cell, their number can be go even higher. कुछ ऐसे भी प्लाज्मिड होते हैं जिनका अगर हम ORI site की बात करें तो 15 से लेकर 100 कॉपी भी बनवा सकते हैं। जैसे कि अभी हमने इस सेल में देखा चार कॉपी थे, ऐसे ही कुछ ऐसे भी सेल होते हैं, ऐसे भी प्लाज्मिड होते हैं जिसमें 15 से लेकर 100 प्लाज्मिड कॉपी नंबर ये बढ़ा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है, this gene required for selectable marker. हमने पहला फीचर देखा कौन सा, ORI site के बारे में। ORI site क्या करता है, किसी भी सेल में, किसी भी होस्ट सेल में नंबर ऑफ प्लाज्मिड के कॉपी नंबर को कंट्रोल करने का काम करता है। नेक्स्ट आता है सेलेक्टेबल मार्कर। सेलेक्टेबल मार्कर की अगर हम बात करें, जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है सेलेक्टेबल, ये सेलेक्ट करने का काम कर रहा है मार्कर की तरह। This gene required for selection of transformant with recombinant. ये ट्रांसफार्मेंट को रिकॉम्बिनेंट से सिलेक्शन करने का काम करता है। कैसे करता है इसको हम डिटेल में आए आगे पढ़ेंगे। पहले अभी केवल इतना देख रहे हैं कि सेलेक्टेबल मार्कर का काम क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल अगर हमें कौन कौन से सेलेक्टेबल मार्कर होते हैं उनकी बात करें, gene encoding resistance to antibiotics such as ampicillin resistance gene, M A M P, chloramphenicol resistance gene या फिर टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन। जैसे कि एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन जो होते हैं वो क्या काम कर रहे हैं, ये सेलेक्टेबल मार्कर वर्क करते हैं। कौन कौन से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन, टेट्रासाइक्लिन हो गया, क्लोरोफेनिकॉल हो गया, हमारा एम्प्लिसिन हो गया, ये सारे एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन होते हैं। केनामाइसिन रेजिस्टेंस जीन, ये सारे क्या है, एंटीबायोटिक। ये एंटीबायोटिक के प्रति क्या करते हैं, रेजिस्टेंस शो करते हैं। इनको कैसे यूज किया जाता है, ये सेलेक्टेबल मार्कर यूज किया जाता है। The normal E. coli cell है do not carry resistance against any of these antibiotic.
जो नॉर्मल ई कोलाई होती है, हमने लास्ट लेक्चर में भी बात किया था कि जो नॉर्मल ई कोलाई होती है उनके अंदर कोई भी पहले से एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन नहीं प्रेजेंट होता है। वो क्या करते हैं, अगर हम बाहर से एंटीबायोटिक लेते हैं तो उसके अगेंस्ट सर्वाइव करने की कोशिश करते हैं, उसी सर्वाइव करने की कोशिश में उनके अंदर क्या होता है, एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन आ जाता है। तो नेचुरली नहीं प्रेजेंट होता है। जब हम बाहर से एंटीबायोटिक लेते हैं तो उसके अगेंस्ट में उनके अंदर एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस जीन बनता है। नेक्स्ट सेलेक्टेबल मार्कर की बात करें, लैक जेड जीन। हाँ, ये वही है जो बीटा गैलेक्टोसाइडेज बनवाता है, लैक जेड जीन। तो ये सारे क्या होते हैं, as a selectable marker use होते हैं। नेक्स्ट बात करें कि सेलेक्टेबल मार्कर कैसे काम करता है। जैसे कि हमने क्या लिया, एक वेक्टर लिया, क्या लिया, वेक्टर, वेक्टर लिया, प्लाज्मिड लिया, उसमें हमने क्या किया, डिजायर्ड जीन को जोड़ा। हमने कई बार देख लिया कैसे जोड़ेंगे, आर ई की मदद से कट लगाएंगे और उसके बाद लाइगेज की मदद से जोड़ेंगे। तो यहाँ पे दो कंडीशन बनेगी, या तो एक जो डिजायर्ड जीन है वो जुड़ेगा तो क्या बनेगा, रिकॉम्बिनेंट बनेगा। हमने बात किया था आर डीएनए, अगर डिजायर्ड जीन जुड़ गया तो क्या बनता है, आर डीएनए। अगर ये सेल्फ लाइगेज हो गया, ये खुद जुड़ गया तो क्या बनेगा, नॉन रिकॉम्बिनेंट, ये सेल्फ लाइगेज हो गया। अब इसके बाद इसको हम किसमें ट्रांसफर करेंगे, होस्ट सेल के अंदर ट्रांसफर करेंगे। होस्ट सेल में ट्रांसफर करने पे तीन कंडीशन होगी, या तो कुछ ना जाए तो क्या बनता है, नॉन ट्रांसफार्मेंट। जो हमने बनाया था रिकॉम्बिनेंट नॉन रिकॉम्बिनेंट, उसमें से कोई भी ना जाए होस्ट सेल के अंदर तो क्या बनता है, कौन सा होस्ट होता है, नॉन ट्रांसफार्मेंट, इसके अंदर कुछ भी नहीं ट्रांसफर हुआ। सेकंड बनता है अगर उसके अंदर नॉन रिकॉम्बिनेंट वाला प्लाज्मिड ट्रांसफर हो जाए, नॉन रिकॉम्बिनेंट वाला वेक्टर ट्रांसफर हो जाए तो क्या बनता है, ट्रांसफार्मेंट विथ नॉन रिकॉम्बिनेंट। क्या फुल फॉर्म है, टी एन आर का क्या फुल फॉर्म होता है, ट्रांसफार्मेंट, ट्रांसफर तो हुआ है with non recombinant, transformant with non recombinant. अगर हमारा रिकॉम्बिनेंट वाला ट्रांसफर हुआ है तो क्या बनेगा, ट्रांसफार्मेंट विथ रिकॉम्बिनेंट। अब ट्रांसफार्मेंट को इससे क्या नाम, ट्रांसफार्मेंट विथ रिकॉम्बिनेंट को ट्रांसफार्मेंट और नॉन रिकॉम्बिनेंट से अलग करना है, हमें इसमें कौन सी जरूरत होगी, केवल ये यही हमारे काम का है, ट्रांसफार्मेंट विथ रिकॉम्बिनेंट। ना ये हमारे किसी काम का है ना ये, क्यों, क्योंकि हमारे जो डिजायर जीन है इसी ट्रांसफार्मेंट विथ रिकॉम्बिनेंट वाले में ही प्रेजेंट है, तो हमारे काम का कौन सा है, ट्रांसफार्मेंट विथ रिकॉम्बिनेंट। तो इन तीनों में से इसको अलग कैसे करेंगे, ये सेलेक्टेबल मार्कर की मदद से अलग करेंगे। नेक्स्ट पॉइंट आता है क्लोनिंग या फिर रिस्ट्रिक्शन साइट, क्लोनिंग या फिर रिस्ट्रिक्शन साइट। इसकी अगर हम बात करें क्लोनिंग या रिस्ट्रिक्शन साइट की बात, तो यहाँ पे हमने एक वेक्टर लिया। वेक्टर के अंदर कुछ ऐसे साइट होते हैं जहां पे क्या करता है, आरी कट लगाता है। आरी कौन सा हमने बात लिया, इको आर वन। यहाँ पे जो मैंने एरो लगाया इको आर वन यहाँ लिखा है, तो यहाँ पे क्या है, जी जी सी ए टी, यहाँ पे इको आर वन का साइट है, इको आर वन का साइट है, तभी यहाँ पे इको आर वन लिखा है। यहीं पे क्या होगा, इको आर वन कट लगाएगा जब हम यहाँ पे इको आर वन को डालेंगे, आर ई को डालेंगे, तो इसलिए इसको कहते हैं रिस्ट्रिक्शन साइट या फिर क्लोनिंग साइट। अब यहाँ पे हमने क्या किया, एक डिजायर जीन लिया, डिजायर जीन में कट लगाए, किसकी मदद से कट लगाएंगे, इको आर वन की मदद से कट लगाए। बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन एंजाइम होते हैं, हम यहाँ किसकी मदद से कट लगा रहे हैं, इको आर वन में। यहाँ पे मान ले रहे हैं हमारा डिजायर जीन है, यहाँ पे इको आर वन की मदद से कट लगाए, इको आर वन की मदद से जब कट लगाएंगे तो ये हमारा क्या बन गया, डिजायर जीन। अब इस डिजायर जीन को हमें किसमें जोड़ना है, इस वेक्टर के अंदर जोड़ना है। तो यहाँ पे भी हम किसकी मदद से कट लगाएंगे, इको आर वन, क्योंकि सेम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की मदद से कट करेंगे। अगर सेम की मदद से नहीं कट करेंगे तो यहाँ पे जो हमारा साइट बन रहा है दोनों अलग अलग हो जाएंगे, हम इसको जोड़ नहीं पाएंगे। तो इसको सेम रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियस की मदद से कट करेंगे, इको आर वन की मदद से इसको भी काटा है, इको आर वन की मदद से इसको भी काटा है, cut by Eco R one. ये कुछ इस तरीके से बना। अब इसको किस में ट्रांसफर करेंगे, ट्रांसफर इन ट्रांसफर इन होस्ट। अब इसको यहाँ पे लाइगेज की मदद से जोड़ेंगे और किसमें ट्रांसफर कर देंगे, होस्ट में ट्रांसफर कर देंगे। तो रिस्ट्रिक्शन साइट या फिर क्लोनिंग साइट का क्या होता है, जहां पे हमारा रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कट करने का काम करता है, उसी को क्लोनिंग साइट या फिर रिस्ट्रिक्शन साइट कहते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आता है क्लोनिंग या रिस्ट्रिक्शन साइट में कि एक वेक्टर के अंदर कितने रिस्ट्रिक्शन साइट होने चाहिए, या फिर एक रिस्ट्रिक्शन साइट के एक रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के कितने साइट होने चाहिए। इन दोनों बातों को समझें, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत आसान है। एक कोई वेक्टर है, इस वेक्टर के अंदर क्या होता है, बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन साइट प्रेजेंट होते हैं। हमने बात किया था रिस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम की, तो एक एंजाइम के केवल एक साइट होना चाहिए।
एक वेक्टर है, वेक्टर के अंदर बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज के साइट प्रेजेंट होते हैं, जैसे कि यहाँ पे इको आर वन के भी प्रेजेंट है, हे थर्ड के भी प्रेजेंट है, हिंद थर्ड के भी प्रेजेंट है, बाम एच वन के भी प्रेजेंट है, ऐसे हिंद सेकंड। तो जितने रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज के साइट होंगे उतने डिफरेंट टाइप ऑफ हम क्या कर पाएंगे, डिजायर्ड जीन को जोड़ पाएंगे। यहाँ पे हमने क्या किया, हिंद सेकंड हिंद फर्स्ट से कट लगा दिया, यहाँ पे कोई और है डिजायर्ड जीन जोड़ दिया। यहाँ पे हमने क्या किया, इको आर वन से कट करके कोई और डिजायर्ड जीन जोड़ दिया, यहाँ पे हे थर्ड से कट करके कोई और डिजायर्ड जीन। तो एक वेक्टर में बहुत सारे डिजायर्ड जीन को जोड़ सकते हैं। क्यों? क्योंकि बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज एंजाइम प्रेजेंट हैं। ये तो बात हो गई है कि एक वेक्टर के अंदर बहुत सारे साइट होते हैं, different site of different restriction endonuclease. Second आता सेकंड पॉइंट कि एक वेक्टर में केवल एक रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज का केवल एक साइट प्रेजेंट होना चाहिए। अब इसका मतलब क्या हुआ, एक कोई वेक्टर है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे इको आर वन के तीन साइट प्रेजेंट है, इको आर वन का एक साइट यहाँ पे, एक एक तीन साइट यहाँ पे प्रेजेंट है। हमने एक वेक्टर लिया, इस वेक्टर के अंदर क्या किया, इको आर वन डाल दिया। अब इको आर वन जब डालेंगे तो इसके तीन साइट प्रेजेंट है। ये क्या करेगा, इको आर वन इन तीनों साइट से कट कर देगा, तो हमारा ये वेक्टर जो है ऐसे फ्रेगमेंट के अंदर टूट जाएगा। एक ही रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज का बहुत सारे साइट प्रेजेंट है। जब हम क्या करेंगे, रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज डालेंगे तो ये तीनों जगह से बाइंड होगा, यहाँ तीनों जगह से बाइंड हो जाएगा। अब जब बाइंड होगा तो इसका फ्रेगमेंट कर देगा, कट कर देगा पूरी तरीके से, तो क्या हो जाएगा, वेक्टर हमारा डिस्ट्रॉय हो जाएगा, या इसको हम फिर जोड़ नहीं पाएंगे। तो ये क्या कह रहा है कि एक रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज का एक वेक्टर में केवल एक साइट होना चाहिए और एक वेक्टर में एक से ज्यादा रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज का साइट होना चाहिए। ये तो हो गई रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज की या फिर क्लोनिंग साइट के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट आता है site of vector where desired gene to be inserted. क्या होता है क्लोनिंग साइट, जहां पे हम डिजायर जीन को इंसर्ट कर रहे हैं। यहीं पे हमने क्या किया, इको आर वन से कट किया। जब इको आर वन से यहाँ कट करेंगे तो जो हमारा डिजायर जीन होगा यही साइट पे आके जुड़ेगा। तो वही कह रहा है कि रिस्ट्रिक्शन साइट क्या होता है, वो जहां पे हम अपने डिजायर जीन को इंसर्ट करते हैं या फिर जोड़ते हैं। क्लोनिंग साइट एक्चुअली ये restriction site where R E cut the vector. क्या होता है, जहां पे आर ई वेक्टर को कट करने का काम करता है, ये हमने कई बार देख लिया। A vector should have restriction site many restriction enzyme but only one restriction for each enzyme. अभी हमने बात किया कि एक वेक्टर के अंदर एक से ज्यादा रिस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए, एक वेक्टर के अंदर एक से ज्यादा रिस्ट्रिक्शन साइट होना चाहिए, लेकिन एक एंजाइम के लिए केवल एक साइट होना चाहिए। अगर एक से ज्यादा साइट होगा तो क्या हो जाएगा, उस वेक्टर का फ्रेगमेंट हो जाएगा, वो वेक्टर डिस्ट्रॉय हो जाएगा। Presence of more than one recognition site for one RE within the vector will generate several fragment which complicated to gene cloning. क्या होगा, अगर एक से ज्यादा हो जाएगा तो वेक्टर का फ्रेगमेंट हो जाएगा, जिसका जीन क्लोनिंग बहुत मुश्किल होगा, उसको हमें जोड़े नहीं पाएंगे। नेक्स्ट पॉइंट आता है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, पीबीआर 322। अगर हम एग्जांपल की बात करें कि कौन कौन सा क्लोनिंग साइट, कौन सा कौन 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 सा वेक्टर होता है। अभी तक हमने केवल बात की वेक्टर। वेक्टर क्या होता है, जो हमारे डिजायर जीन को होस्ट के अंदर ट्रांसफर करने का काम करता है। अगर एग्जाम्पल की बात करें, सबसे पहला एग्जाम्पल होता है plasmid as a vector. Plasmid क्या होता है, एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल डीएनए होता है। किसी भी बैक्टीरिया के अंदर, बैक्टीरिया के अंदर दो तरीके का डीएनए प्रेजेंट होता है। एक तो उसका खुद का डीएनए होता है जो जेनेटिक डीएनए होता है, उसको क्या कहते हैं, सीडीएनए कहते हैं। एक एक्स्ट्रा डीएनए होता है, एक एक्स्ट्रा डीएनए होता है जिसको नाम देते हैं प्लाज्मिड। जेनेटिक डीएनए के अलावा बैक्टीरिया के अंदर एक और डीएनए प्रेजेंट होता है जिसको नाम देते हैं प्लाज्मिड। ये प्लाज्मिड क्या होता है, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए होता है। क्या होता है, प्लाज्मिड आर एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल, ये एक्स्ट्रा क्रोमोसोमल मेन डीएनए तो है, extra chromosomal and autonomously replicating circular double standard DNA. ये ऑटोनोमसली ये खुद रेप्लिकेट हो सकता है क्योंकि इसके अंदर ओआरआई साइट प्रेजेंट होते हैं। डबल सर्कुलर डीएनए होता है, डबल स्टैंडर्ड सर्कुलर डीएनए होता है। ये कई बार प्लाज्मिड के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है कि प्लाज्मिड क्या होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फर्स्ट अगर एग्जांपल की बात करें पीबीआर 322, पीबीआर 322 भी क्या है, एक तरीके का प्लाज्मिड होता है, एनसीईआरटी में दिया हुआ है और लगभग इससे 7 से 8 बार क्वेश्चन आया हुआ है पीबीआर 322 से। इसको हमें डिटेल में पढ़ना है पीबीआर 322 को। पीबीआर 322 की अगर हम बात करें, ये है पीबीआर 322, एक आर्टिफिशियल प्लाज्मिड है। इसको बनाए थे plasmid of Bolivar and Rodriguez. Plasmid of Bolivar and Rodriguez, ये क्या है, मॉडिफाइड आर्टिफिशियल प्लाज्मिड वेक्टर। ये आर्टिफिशियल वेक्टर प्लाज्मिड होता है, इसको लैब में बनाया गया है। इसके अंदर क्या होता है, कौन कौन से साइट होते हैं, इसको अगर हम देखें, ये पीबीआर 322 है। पीबीआर 322 के अंदर सबसे पहले बाम एच वन की साइट होती है। बाम एच वन क्या है, एक तरीके का आर ई है। फिर किसकी साइट होती है, सेल फर्स्ट की साइट होती है।
पीएसटी सेकंड की साइट होती है, पीयूबी फर्स्ट की साइट होती है, इको आर वन की साइट होती है, सी एल ए फर्स्ट की और हिंद थर्ड की साइट होती है। ये तो इतने रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज की साइट होती है। आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, कभी कभी तो क्या होता है पूरा फिगर ही पूछ लेता है कि कहाँ पे कौन कौन सा साइट दिया हुआ है, तो आपको सीक्वेंस भी याद रखना पड़ेगा। बाम एच वन, सेल फर्स्ट, उसके बाद P S T first, P U B first, Eco R one, C L A first and Hind third. ये तो हो गई कि कौन कौन से रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लिएज प्रेजेंट है। अब यहाँ पे क्या होता है, दो सेलेक्टेबल मार्कर भी पीबीआर 322 में प्रेजेंट हैं। पीबीआर 322 में एम्प्लीसिन रेजिस्टेंस जीन प्रेजेंट होता है और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन प्रेजेंट होता है। जो एम्प्लीसिन रेजिस्टेंस जीन प्रेजेंट है वो पीयूबी फर्स्ट के और पीएसटी फर्स्ट के बीच में प्रेजेंट है। यहां से लेकर यहां तक क्या है, ये एम्प्लीसिन है। इसी बीच में क्या है, पीएसटी है और पीयूबी फर्स्ट है। अगर टेट्रासाइक्लिन की बात करें तो ये बाम एच वन के बीच में है और सेल फर्स्ट के बीच में प्रेजेंट है। कौन सा, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन। अगर हम यहाँ पे क्या करेंगे, बाम एच वन से कट लगाएंगे तो भी हमारा टेट्रासाइक्लिन, सॉरी, बाम एच वन से कट करेंगे तो भी हमारा टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। अगर हम सेल फर्स्ट से कट करेंगे तो भी हमारा टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन क्या हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसी तरीके से अगर हम पीएसटी फर्स्ट से कट करेंगे तो भी हमारा एम्प्लीसिन रेजिस्टेंस जीन डिस्ट्रॉय हो जाएगा और यहाँ पे पीयूबी फर्स्ट से कट करेंगे तो भी हमारा एम्प्लीसिन रेजिस्टेंस जीन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। ये पूछा जाता है कि if we cut है from BAM H one which which resistance gene will destroy, तो कौन सा हो जाएगा, टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन डिस्ट्रॉय हो जाएगा। इसके अंदर एक और साइट प्रेजेंट होती है O R I site. O R I site क्या होता है, ओरिजिन ऑफ रेप्लिकेशन। इसी की मदद से क्या होता है, नंबर ऑफ कॉपी बढ़ाया जाता है। एक और साइट प्रेजेंट होती है आरओपी। आरओपी का फुल फॉर्म होता है रेप्लिकेशन ऑफ प्रोटीन। ये प्रोटीन को रेप्लिकेट करने का काम करता है। ऐसा प्रोटीन जो ओ आर आई साइट में मदद करता है नंबर ऑफ कॉपी बढ़वाने में, रेप्लिकेशन ऑफ प्रोटीन।
प्लाज्मिड क्या होता है पीबीआर 322 का full form? Plasmid of Bolivar and Rodriguez. Plasmid of Bolivar Bolivar and Rodriguez. ये क्या होता है? एक आर्टिफिशियल प्लाज्मिड होता है, ये भी आपको याद रखना है। आर्टिफिशियल और क्या होता है? नेचुरल है। तो ये क्या होता है? आर्टिफिशियल लैब में बनाया गया है। इसके अंदर किसकी किसकी साइट प्रेजेंट होती है? बाम एच वन की, सेल फर्स्ट की और पी एच टी फर्स्ट की, पी यू बी फर्स्ट की, eco R one, C L A first और हिंद थर्ड की। इसके सीक्वेंस को भी याद रखना है कि कौन सा कहाँ पे प्रेजेंट है। टेट्रासाइक्लिन की बात करें किसके किसके बीच में प्रेजेंट है? बाम एच वन और सेल फर्स्ट की। वहीं पे अगर हम एम्प्लिसिन की बात करें तो ये पी यू बी फर्स्ट के बारे और पी एस टी फर्स्ट के बीच में प्रेजेंट है। Used gene transfer in bacterial cell, ये किसके अंदर जीन ट्रांसफर करने का काम करता है? बैक्टीरियल सेल के अंदर जीन ट्रांसफर करने का काम करता है। Selectable marker gene ampicillin and tetracycline resistance gene. अभी हमने सेलेक्टेबल मार्कर के पीछे बात की थी, वहां पे एम्प्लिसिन और टेट्रासाइक्लिन के बारे में बात की थी। तो यहाँ पे कौन कौन से सेलेक्टेबल मार्कर प्रेजेंट है पीबीआर 322 में? एम्प्लिसिन और टेट्रासाइक्लिन रेजिस्टेंस जीन, ये as a selectable marker work करते हैं। रोप की बात करें, code for protein involve in the replication of plasmid. ये प्रोटीन को कोड करने का काम करता है, ऐसा प्रोटीन जो कि इस प्लाज्मिड के रेप्लिकेशन में मदद करता है। यहाँ से प्रोटीन बनता है और यही प्रोटीन क्या करता है, ओ आर आई साइड में जाकर बाइंड होता है और इसका नंबर ऑफ कॉपी बढ़वाता है। ये तो बात हो गई पीबीआर 322 का। इसका पूरा फिगर आपको याद रखना है, पीबीआर 322। नेक्स्ट पॉइंट आता है, अगर बात करें हम कौन से वेक्टर की, तो नेक्स्ट वेक्टर आते हैं पीयूसी 18 और पीयूसी 19। ये भी दोनों क्या है, आर्टिफिशियल वेक्टर है, आपको केवल नाम याद करना है। पीयूसी की बात करें, पीयूसी 18 और PUC 19, plasmid of University of California, ये कैलिफोर्निया में बनाया गया था। A modified artificial plasmid vector, ये भी आर्टिफिशियल होता है, used for gene transfer in bacterial cell, ये भी क्या करता है, बैक्टीरियल सेल के अंदर जीन ट्रांसफर करने का काम करता है। ये केवल आपको नाम याद करना है, इसका पूरा फिगर नहीं आपको याद करना है। नेक्स्ट आता है TI plasmid, tumour inducing plasmid, very very important point. PUC 18 और पीयूसी 19 फुल फॉर्म क्या होता है, plasmid of University of California. California के जो स्टूडेंट थे यूनिवर्सिटी ऑफ कैलिफोर्निया के, उन्होंने इसको बनाया था। नेक्स्ट आता है TI plasmid, tumour inducing plasmid, RI plasmid, very very important. TI plasmid और RI plasmid. RI plasmid root inducing plasmid, ये क्या काम करते हैं, ये नेचुरल प्लाज्मिड होते हैं। ये दोनों क्या थे, आर्टिफिशियल प्लाज्मिड। पीबीआर 322 भी क्या था, एक आर्टिफिशियल प्लाज्मिड था।
Use for gene transfer in dicot plant, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जो पीबीआर टीआई प्लाज्मिड और आरआई प्लाज्मिड होते हैं, ये क्या काम करते हैं? टीआई प्लाज्मिड और आरआई प्लाज्मिड ये डाइकॉट प्लांट जो होते हैं हमारे, उनके अंदर डाइकॉट प्लांट के अंदर क्या करते हैं, जीन ट्रांसफर करने का काम करते हैं। अगर टीआई प्लाज्मिड की बात करें, tumour inducing plasmid, RI plasmid, root inducing plasmid, use for gene transfer in dicot plant. अगर डाइकॉट प्लांट में हमें जीन ट्रांसफर करना है तो क्या करेगा, टीआई प्लाज्मिड और आरआई प्लाज्मिड। पीबीआर 322 किसमें करता था, बैक्टीरियल सेल के अंदर जीन ट्रांसफर करने का काम करता था। Size of desired gene transfer by plasmid is 5 KB to 8 KB। अगर हमें क्या करना है, 5 केबी से 8 केबी के बीच में जीन ट्रांसफर करना है तो हम किसकी मदद से करेंगे, प्लाज्मिड की मदद से करेंगे। लेकिन अगर इससे ज्यादा हमें जीन ट्रांसफर करना है, इससे ज्यादा साइज का, तो उसमें क्या करेंगे हम, फिर लेंगे दूसरा वेक्टर। अब केवल ऐसा नहीं होता कि प्लाज्मिड ही क्या है एज ए वेक्टर यूज हो, बहुत सारे ऐसे वायरस हैं जो कि एज ए वेक्टर काम करते हैं। तो नेक्स्ट आता है हमारा वायरस। वायरस भी एज ए वेक्टर काम करता है। यहाँ पे एग्जांपल ही हमको याद रखना है, लैम्डा बैक्टीरियोफेज। लैम्डा बैक्टीरियोफेज क्या क्या काम करता है, Bacteriophage use for the gene transfer in bacterial cell. सबसे पहले जब हमने पॉल बर्ग का बात किया था, उन्होंने किसकी मदद से किया था, लैम्डा बैक्टीरियोफेज की मदद से ही किया था। ये भी क्या काम करता है, जीन ट्रांसफर करने का काम करता है। Retrovirus, very very important point. ये जो रेट्रोवायरस है, ये रेट्रोवायरस एनिमल सेल के अंदर जीन ट्रांसफर करने का काम करता है। Gene transfer in animal cell, किसके अंदर, एनिमल सेल के अंदर जीन ट्रांसफर करने का काम कौन करता है, retrovirus. Very very important point, कई बार पूछा गया है कि अगर हमें एनिमल सेल के अंदर जीन ट्रांसफर करना है तो हम क्या लेंगे, रेट्रोवायरस की मदद से जीन ट्रांसफर करेंगे। नेक्स्ट आता है CAMV, cauliflower mosaic virus. ये किसमें होता है, gene transfer in plant cell. Plant cell के अंदर जीन ट्रांसफर करने के लिए क्या लेंगे, C A C A M V cauliflower mosaic virus का यूज करेंगे। लेकिन अगर हमें डाइकॉट प्लांट में करना है तो टीआई प्लाज्मिड और आरआई प्लाज्मिड का यूज करेंगे। नेक्स्ट आता है size of desire gene transfer by bacteriophage 9 KB to 23 KB। अगर हमें क्या करना है, 9 केबी से लेकर 23 केबी तक जीन ट्रांसफर करना है तो किसकी मदद से करेंगे, हम बैक्टीरियोफेज की मदद से करेंगे। लेकिन अगर 0.5 से लेकर 8 केबी तक ट्रांसफर करना है तो हम प्लाज्मिड की मदद से करेंगे। नेक्स्ट आता है वेक्टर में कॉस्मिड। कॉस्मिड क्या होता है? प्लाज्मिड को लिया और बैक्टीरियोफेज को लिया, इनको आपस में मिलाकर क्या बनाए? कॉस्मिड बनाए। Use for gene transfer in bacterial cell. Bacterial cell के अंदर इससे जीन ट्रांसफर किया जाता है। Size of desire gene transfer by cosmid is 30 KB to 45। अगर हमें ज्यादा बड़ा साइज का जीन ट्रांसफर करना है बैक्टीरियल सेल के अंदर तो हम किसकी मदद से करेंगे? कॉस्मिड की मदद से करेंगे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है बैक, बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम। ये बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम क्या करता है? Gene transfer by use for gene transfer in the bacterial cells, size of desired gene transferred by bac is 300 KB, 550 KB to 300 KB। अभी तक हमने कितना केबी तक ट्रांसफर किया? प्लाज्मिड की मदद से 0.5 केबी टू 8 केबी कर लिया। कॉस्मिड की मदद से हमने किए कितना किया? 30 केबी टू 45 केबी किया। लेकिन अब अगर हमें क्या करना है, 50 केबी से ज्यादा बड़ा साइज का हमारा डिजायर जीन है तो उसको कैसे ट्रांसफर करेंगे? तो उसके लिए हमने एक आर्टिफिशियल प्लाज्मिड बनाया है जिसका नाम था bacterial artificial chromosome. Bacterial artificial chromosome क्या काम करता है? ये 300 से सॉरी 50 केबी से लेकर 300 केबी तक के जीन के साइज को 50 केबी से लेकर 50 केबी से 300 केबी के डीएनए के साइज को ट्रांसफर करने का काम करता है। और किसमें करता है? बैक्टीरिया के अंदर। यहाँ पे फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है, बीएसी बैक्टीरियल आर्टिफिशियल क्रोमोसोम। ठीक इसी तरीके से अगर हमें ईस्ट के अंदर ट्रांसफर करना है तो वहां पे आता है वाईएसी। वाईएसी क्या काम करता है? Yeast artificial chromosome use for gene transfer in yeast cell. किसके अंदर जीन ट्रांसफर करने का काम करता है? ईस्ट सेल के अंदर जीन ट्रांसफर करता है। Size of desire gene transfer by YAC 1000 to 2500 KB। अगर हमारा जीन का साइज कितना है, 1000 से लेकर 2500 केबी तक का है, तो किसके मदद से हम करेंगे? आर्टिफिशियल ईस्ट आर्टिफिशियल क्रोमोसोम की मदद से करेंगे। और किसके अंदर करेंगे? ईस्ट के अंदर करेंगे। ये तो हो गई बात कि वेक्टर की। टाइप ऑफ वेक्टर अभी तक हमने क्या क्या पढ़ा है? प्लाज्मिड हमने पढ़ा, कॉस्मिड पढ़ा, हमारा बैक्टीरियोफेज के बारे में हमने पढ़ा।
नेक्स्ट आता हमारा डिजायर जीन, यही मेन इंपॉर्टेंट हो है, इसी की, इसीलिए हम पूरा क्या कर रहे हैं, अपना biotechnology को परफॉर्म कर रहे हैं। डिजायर जीन को ही ट्रांसफर करना है। अभी तक जो हम पढ़ रहे थे वो क्या था, एक मदद कर रहा था, लेकिन अगर जिसको जाना है वो तो ये है। हमने बात किया था कि कोई जाना चाहता है, कोई ले जाना चाहता है, कोई बुला रहा है और कोई मदद कर रहा है। कौन जाना चाहता है? हमारा डिजायर जीन जाना चाहता है। कौन ले जाना चाहता है? वेक्टर ले जाना चाहता है। कौन बुला रहा है? होस्ट बुला रहा है। और कौन मदद कर रहा है? हमारा एंजाइम मदद कर रहा है। तो अभी तक हमने दो पढ़ लिया, एंजाइम पढ़ लिया, हमने वेक्टर पढ़ लिया। नेक्स्ट हमारा है desire gene, third tool desire gene. Desire gene की बात करें, इसको जीन ऑफ इंटरेस्ट भी कहते हैं। जीन ऑफ इंटरेस्ट हमारे इंटरेस्ट का जीन है। एलियन जीन, एलियन डीएनए, ये क्या है? बाहर से डीएनए निकाला, बैक्टीरिया के अंदर ट्रांसफर किया या होस्ट के अंदर ट्रांसफर किया, तो उसके लिए क्या है, ये एलियन सेल की तरह, एलियन डीएनए की तरह वर्क करेगा, इसलिए इसका नाम होता है alien DNA. Desire gene is that gene which transfer into cell. क्या होता है? जो सेल के अंदर ट्रांसफर होता है उसी को क्या कहते हैं? डिजायर जीन कहते हैं। ऑब्टेन फ्रॉम फॉलोइंग मेथड, ये फॉलोइंग मेथड से ऑब्टेन किया जाता है। Random method, random method, C DNA formation method और सिंथेटिक मेथड। अब ये कैसे होता है इसको आगे पढ़ेंगे कि सबसे पहला आता है रैंडम मेथड। रैंडम मेथड की बात करें, हमने बात किया था पहले भी, फर्स्ट लेक्चर में बात किया था कि रैंडम मेथड कैसे, कोई सेल है, ये सेल है, सेल से हमें क्या करेंगे, डीएनए को पहले आइसोलेट करेंगे। कैसे करेंगे? पहले इसके सेल वॉल को डाइजेस्ट करेंगे, इसके अंदर जो हमारा आरएनए उसको डाइजेस्ट करेंगे, प्रोटीन डाइजेस्ट करेंगे। किसकी मदद से करेंगे? Enzyme, different type of enzyme की मदद से इसको डाइजेस्ट करेंगे। यहाँ से हम क्या करेंगे, isolation of desire gene. Isolation of desire gene क्या, यहाँ पे आइसोलेशन ऑफ जीन या फिर डीएनए, वहां पे कट लगा के क्या करेंगे, कट करके isolation of desire gene, isolation of desire gene, यहाँ पे एक डिजायर जीन मिलेगा, उसका हम एम्पलीफिकेशन करवाएंगे, एक से ज्यादा बनाएंगे। अब इसे डिजायर जीन को क्या करेंगे, हम कट करके किसमें डालेंगे, यहाँ पे जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस। जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ पे बेल बना होता है, कुआं बना होता है, मशीन होती है। यहाँ पे हम अपने जीन को जितने फ्रेगमेंट हुए हैं उसको क्या करेंगे, यहाँ पे लोड कर देंगे। यहाँ पे लोड करने के बाद क्या करेंगे, ये यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे। इलेक्ट्रिसिटी में यहाँ पे क्या होता है, आपको पता है जो हमारा डीएनए होता है, डीएनए होता है ये निगेटिव चार्ज होता है। यहाँ पे कैथोड, कैथोड यहाँ लगाएंगे निगेटिव और नीचे की तरफ लगाएंगे एनोड पॉजिटिव। हमने यहाँ पे क्या किया, इस फ्रेगमेंट को यहाँ पे लोड कर दिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इलेक्ट्रिसिटी प्रोवाइड करेंगे, जिसकी मदद से क्या होगा, ये डिफरेंट साइज के जीन क्या होंगे, अपने साइज के अनुसार नीचे चले आएंगे, अपने साइज के अनुसार क्या होंगे, नीचे चले आएंगे। अब यहाँ पे क्या हुआ, ये मान लें हमारा डिजायर्ड जीन है, ये डिजायर्ड जीन है, इसको कट कर लेंगे। कट करके क्या करेंगे, यहाँ पे निकाल लेंगे। अब इस प्रोसेस को नाम देते हैं इटिल्यूशन। क्या नाम देते हैं, इटिल्यूशन। ये हमारा मिल गया डिजायर जीन मिल गया। क्या मिल गया, डिजायर जीन मिल गया। नेक्स्ट मेथड आता है, in this method the whole DNA is cut by आरी। क्या किसकी मदद से कट करते हैं, हम आरी की मदद से पूरे डीएनए को कट करते हैं। उसके बाद क्या काम करते हैं, desire gene selected by gel electrophoresis. Gel electrophoresis की मदद से हम अपने डिजायर जीन को सेलेक्ट करते हैं। Radio auto red auto radiography and gene sequencing, किसकी मदद से, ऑटो रेडियोग्राफी और जीन सीक्वेंसिंग की मदद से क्या करते हैं, हम अपने डिजायर जीन को पहचानते हैं कि यही हमारा डिजायर जीन है और उसको कट करके बाहर निकाल लेते हैं। नेक्स्ट आता है C D N A formation method. इसके अंदर क्या होता है, हम एक एम आर एन ए लेते हैं। आपको पता है कि जो डीएनए होता है यूकैरियोटिक डीएनए होता है, यूकैरियोटिक डीएनए के अंदर दो पार्ट होते हैं, एक होता है एक्सॉन, एक पार्ट होता है इंट्रॉन। हमारा जो एक्सॉन वाला पार्ट होता है यही हमारा काम का होता है, इंट्रॉन वाला पार्ट कोई जीन को कोड नहीं करता है। तो हम क्या करेंगे, एक एम आर एन ए लेंगे, एम आर एन ए के अंदर क्या होता है, केवल एक्सॉन प्रेजेंट होता है। एम आर एन ए लेंगे, एम आर एन ए से हम क्या करवाएंगे, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की मदद से सी डी एन ए बनाएंगे। एम आर एन ए लिया, एम आर एन ए में रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज डालेंगे, क्या बनेगा, हमारा सी डी एन ए बनेगा। अब इस सी डी एन ए को हम क्या करेंगे, बैक्टीरिया के अंदर ट्रांसफर करेंगे। अब वहां से क्या बनेगा, सी डी एन ए से फिर एम आर एन ए बन जाएगा, एम आर एन ए से हमारा प्रोटीन बन जाएगा।
DNA formed by mRNA is called cDNA, क्योंकि ये कॉम्प्लीमेंट्री होता है किसके, एमआरएनए के, इसीलिए इसको नाम दिया जाता है cDNA। By the process of reverse transcriptase, किसकी मदद से, रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की मदद से। cDNA formation is required when escape the process of splicing. जब हमको क्या करना होता है, स्प्लाइसिंग प्रोसेस को स्केप करना होता है। अब स्प्लाइसिंग प्रोसेस क्या होता है इसको समझें। अगर हमें क्या करना है, ह्यूमन के जीन को ह्यूमन के जीन को बैक्टीरिया में ट्रांसफर करना है तो हम डायरेक्ट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि ह्यूमन जो है एक यूकैरियोटिक है और बैक्टीरिया क्या है, एक प्रोकैरियोटिक है। जो ह्यूमन का डीएनए होता है उसके अंदर दो पार्ट होते हैं, एक होता है एक्सॉन, ये सब आप लोग जेनेटिक्स में पढ़ चुके हैं, एक्सॉन, इंट्रॉन, एक्सॉन और इंट्रॉन। जो जीन को कोड करने का काम करता है, प्रोटीन बनाने का काम करता है, वो केवल एक्सॉन पार्ट करता है। तो अगर हमें क्या करना है, और बैक्टीरिया का जो डीएनए होता है, बैक्टीरिया के डीएनए के अंदर क्या होता है, केवल एक्सॉन पार्ट प्रेजेंट होता है। बैक्टीरिया के डीएनए के अंदर केवल एक्सॉन प्रेजेंट होता है। तो अगर हमें क्या करना है, इस बैक्टीरिया के डीएनए में इसको जोड़ना है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये इंट्रॉन वाले पार्ट को कट करके अलग करेंगे, केवल एक्सॉन एक्सॉन बचेगा। उस एक्सॉन एक्सॉन वाले पार्ट को क्या करेंगे, हम इसके अंदर ट्रांसफर करेंगे या फिर जोड़ेंगे। तो उसके लिए क्या करना होता है, स्प्लाइसिंग। आप लोग पढ़े होंगे, स्प्लाइसिंग के अंदर क्या होता है, ये इंट्रॉन वाले पार्ट को कट करके निकाल दिया जाता है। उसके बाद जो बचता है उसको नाम दिया जाता है एक्सॉन, एक्सॉन, एक्सॉन। अगर हम स्प्लाइसिंग से बचना है, अब यहाँ पे एक्सॉन एक्सॉन बचा, अब इस डीएनए को हम ले जाके इसमें जोड़ सकते हैं, बैक्टीरिया के अंदर जोड़ सकते हैं। ये पहले नहीं जोड़ सकते थे, लेकिन अब जोड़ सकते हैं। किसके बाद, स्प्लाइसिंग करने के बाद। स्प्लाइसिंग में हम इंट्रॉन वाला पार्ट कट करके निकाल देते हैं। तो अगर हमें इस स्प्लाइसिंग प्रोसेस से बचना है तो हम क्या लेंगे, कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए का सहारा लेंगे। कॉम्प्लीमेंट्री डीएनए में क्या होता है, हम एमआरएनए लेंगे। एमआरएनए में कोई इंट्रॉन पार्ट नहीं होता है, वहां पे क्या करेंगे, एमआरएनए से हम क्या बनाएंगे, सीडीएनए। किसकी मदद से, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की मदद से। और सीडीएनए को ही क्या करेंगे, हम बैक्टीरिया के अंदर जोड़ेंगे। बैक्टीरिया के अंदर जोड़ने के बाद वो किस में जाएगा, होस्ट सेल के अंदर जाएगा। वहां पे क्या बनेगा, एमआरएनए बनेगा। फिर से एमआरएनए से क्या बन जाएगा, हमारा प्रोटीन बन जाएगा। ये तो हो गई सीडीएनए मेथड।
डिजायर जीन को ऑब्टेन करने के अभी तक हमने दो मेथड पढ़े। तो सबसे पहले रैंडम मेथड, रैंडम मेथड में क्या होता है, हम एक कोई रैंडम सेल लेते हैं, उसके अंदर से डीएनए को ऑब्टेन करते हैं, डीएनए को क्या करते हैं, रिस्ट्रिक्शन इंडोन्यूक्लियेज की मदद से कट लगाते हैं। उसको कट लगाने के बाद क्या करेंगे, उसको हमें जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस की मदद से उसके अपने डिजायर जीन को निकालते हैं। डिजायर जीन के निकालने की प्रोसेस को कहते हैं इटिल्यूशन। और सेकंड आता है हमारा cDNA formation method. cDNA formation method में क्या होता है, हम एमआरएनए लेते हैं, एमआरएनए को रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज की मदद से सीडीएनए बनाते हैं। इस सीडीएनए को हम किसमें जोड़ते हैं, हमारे प्लाज्मिड के अंदर जोड़ते हैं। इस प्लाज्मिड को हम क्या किसमें ट्रांसफर करते हैं, बैक्टीरिया के अंदर ट्रांसफर करते हैं। बैक्टीरिया क्या करती है, उसको एमआरएनए से सीडीएनए से एमआरएनए बनती है और एमआरएनए से प्रोटीन बनता है। ये।